तो दोस्तों, आज की इस मूवी में आप देखोगे एक ऐसे बंदे को जिसे उसका ही फ्रेंड सिखाता है कि कैसे लड़कियों को बजाया जाता है, जिसके बाद उसका फ्रेंड उसकी ही मॉम को पलटा के ठोक देता है। और भाई साहब, न सिर्फ़ एक बार, न जाने कितनी कितनी बार, कहाँ कहाँ, कैसे कैसे, किस किस पोजीशन में, किस किस के साथ और क्यों क्यों, ये सब कुछ तुम आज की इस मूवी में देखने वाले हो। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए हम मूवी का एक्सप्लेनेशन स्टार्ट करते हैं। खैर, जिस मूवी को हम एक्सप्लेन करने जा रहे हैं उसका नाम है क्लास और ये रिलीज़ हुई थी ईयर 1983 में। मूवी को डाउनलोड कैसे करना है थोड़ा सा आगे बताऊँगा, पर मेरे भाई मूवी को कहीं से भी स्किप मत करना क्योंकि इसमें एक तगड़ा रैप भी है। तो मूवी स्टार्ट होती है और हम देख पाते हैं एक भोले भाले सीधे साधे मासूम बच्चे जोनाथन को, जिसकी नज़रों में चॉकलेट और स्ट्रॉबेरी का मतलब सिर्फ़ आइसक्रीम के फ्लेवर ही होता है। इसके अलावा इसे और कुछ भी नहीं पता। तो ऐसे में उसका अभी अभी ही एक नए स्कूल में एडमिशन हुआ है और उसे पता चला है कि उसके साथ एक और बंदा उसके रूम में रहेगा। तो यहाँ पर जोनाथन की उस बंदे से मुलाकात होती है, जिसका नाम था स्किप, जो कि उसका सामान वगैरह शिफ्ट करने में काफ़ी हेल्प करता है और सब कुछ शिफ्ट हो जाने के बाद वो जोनाथन को बताता है कि हमारे स्कूल में एक रिचुअल चलता है कि जैसे ही नया सेशन स्टार्ट होता है, स्कूल के सभी बच्चे लड़कियों की अंडरगारमेंट पहन करके एक परेड करते हैं और सभी लोग निकल चुके हैं। भाई साहब, हम दोनों ही लेट हैं, जल्दी चलो वरना हमारी गणित में डंडा घुसेड़ दिया जाएगा। अब जोनाथन को ये चीज़ काफ़ी ज़्यादा अजीब लगता है, पर स्किप खुद ही लड़कियों के कपड़े पहन रहा था और उसके कॉन्फिडेंट को देख करके जोनाथन भी कहीं ना कहीं कंफ्यूज हो जाता है कि भाई साहब हो सकता है ऐसा होगा तो वो भी उसके द्वारा दिए गए कपड़ों को पहनकर वहाँ से निकल जाता है। जिसके बाद हम देखते हैं स्किप उसे आगे दौड़ा देता है और वो उसके पीछे पीछे दौड़ता रहता है। कुछ देर के बाद वो जैसे ही हॉस्टल से निकलकर स्कूल में पहुँचते हैं, इतने में स्किप दरवाज़ा बंद कर लेता है और उससे बताता है कि भाई साहब मुबारक हो, आपका फुद्दू कट चुका है। और ये बोलकर वो वहाँ से भाग जाता है। बाहर बेचारा जोनाथन अकेले उन सभी लोगों का मज़ाक का पात्र बन जाता है। खैर, कुछ देर बाद वो किसी तरह से अपनी लाज बचाते हुए वापस कमरे में आता है और यहाँ पर स्किप काफ़ी ज़्यादा हंसता है। पर एट लास्ट वो उससे माफ़ी मांग लेता है अपने इस प्रैंक के लिए, पर जोनाथन काफ़ी ज़्यादा गुस्से में था तो वो उससे बिल्कुल भी बात नहीं करता। जिसके अगले दिन हम देख पाते हैं कि स्कूल की कैंटीन में जब जोनाथन कुछ खाने जा रहा था तो भाई सब आसपास के बंदे उसे काफ़ी ज़्यादा चिढ़ा रहे थे। कोई मीठा या तरह तरह के वर्ड्स उस पर फेंक रहे थे, जिस वजह से जोनाथन काफ़ी ज़्यादा डिप्रेस हो जाता है और वहाँ से सीधा भागता है अपने रूम में। यहाँ पर उसे जाते हुए स्किप भी देख लेता है तो उसे भी अपनी गलती का रियलाइज़ होता है, इसलिए वो उसके पीछे पीछे रूम में भागता है। पर जब स्किप रूम में पहुँचा तो उसने देखा कि जोनाथन पंखे से लटक कर टै हो चुके हैं। तो ये नज़ारा देख करके भाई साहब स्किप की गोटियाँ उसके मुँह में आ जाती हैं और वो जल्दी से जाता है प्रिंसिपल और बाकी के स्टाफ को बुलाने के लिए। कुछ देर के बाद प्रिंसिपल और बाकी का स्टाफ उसके रूम में आ भी गया, पर यहाँ पर उन सभी लोगों ने क्या देखा कि एक पुतला टंगा हुआ है जहाँ पर उसके प्रिंसिपल की फ़ोटो है और ट्रोलिंग वर्ड्स प्रिंसिपल सर के लिए लिखे गए हैं। भाई साहब प्रिंसिपल की ये देख करके तो बिल्कुल झाड़ियां जल गई और उसका तो मन यही कर रहा था कि वहीं पर पकड़ करके स्किप की गड़ी सुझा दी जाए। पर आसपास इतने सारे लोगों के होने की वजह से वो उसे कुछ कहता तो नहीं, पर वार्निंग देकर वहां से चला जाता है। जिसके अगले सीन में हम देख पाते हैं कि जोनाथन वहीं पर छुपा हुआ था और ये सब कुछ उसने बस उस प्रैंक के बदले के लिए किया था, जहाँ पर हमें समझ में आया कि भाई साहब जोनाथन तो इसका भी पिताश्री निकला। खैर, इस चीज से उनकी दोस्ती काफी ज्यादा गहरी हो जाती है और उसी रात जब वो पौवा चढ़ा करके एक दूसरे के साथ अपने सीक्रेट शेयर कर रहे थे तो यहाँ पर जोनाथन उसे बताता है कि एक्चुअल में वो यहाँ तक चीटिंग करके आया है। इसके साथ साथ जोनाथन एक बात और रिवील करता है कि भाई साहब उसकी एफडी अभी तक नहीं टूटी है और आज तक उसने अपने हाथों से ही खुद को खुश किया है। पर यहाँ पर वो अपने हाथों से इतना ज्यादा परेशान हो गया है कि अब उसकी हाथों की रेखाएं हाथों से मिट करके वहाँ पर छप गई हैं। तो भाई साहब अगर कोई बेस्ट फ्रेंड ये बात सुन ले तो उसका तो बस एक ही मिशन बन जाता है, मिशन एफडी तोड़ू। तो वो डिसाइड कर लेता है कि भाई साहब अब तो बस एक ही प्राथमिक चीज है, वो है मेरे बेस्ट फ्रेंड जोनाथन की एफडी तोड़वाना। और इसके लिए वो उसे ट्रेनिंग देना भी स्टार्ट करता है, जिसमें एक रात वो कार लेकर कोपचे में पार्क कर देता है, क्योंकि यहाँ पर उसने दो लड़कियों का जुगाड़ किया था और वो दोनों लड़कियां भी उसके साथ कार में बैठ करके निकल लेती हैं। पर यहाँ पर रास्ते में बेचारा जोनाथन इतना ज्यादा नर्वस था, इतना ज्यादा नर्वस था, क्योंकि पहली बार वो किसी कन्या के बगल में बैठा है और वो भी कन्या ऐसी जो कि अपने संतरों को खुद ही उसके हाथ में थमा रही है। तो ऐसे में ज्यादा नर्वस होने की वजह से उसे उल्टी हो जाती है और वो सारी की सारी वोमिटिंग उसी लड़की के कपड़ों पर कर देता है, जिस पर उस लड़की को आया क्रोध और वो कहती है चल निकल चादर मोद। और यहाँ पर भैया जी को मिलते मिलते रह गई। पर भाई साहब अभी उसका बेस्ट फ्रेंड इतनी जल्दी हार नहीं मानेगा। वो डिसाइड करता है कि वो एक और प्लान बनाएगा, जिसमें उसने जोनाथन के साथ साथ कई सारे और लौंडों को लेकर सीधा पहुंच गया गर्ल हॉस्टल में। पर तूतिया प्राणी तो तूतिया ही रहेगा ना, वो यहाँ पर भी तूतियागिरी कर देता है, जिस वजह से हो जाता है एक बड़ा कांड और उन्हें प्रिंसिपल के पास तक जाना पड़ जाता है। खैर अगर तुम्हें लग रहा हो कि चलो भाई दो प्लान फेल हो गए हैं, तीसरा तो काम कर जाएगा, तो ना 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 ना, दुनिया बदल सकती है परंतु तूतिया कहाँ बदल सकता। ठीक ऐसा ही होता है जोनाथन के साथ, वो हर बार कुछ ना कुछ कांड करके उनके प्लान की मैया दैया कर देता था। जिसके बाद फाइनली थक हार करके स्किप डिसाइड करता है कि अब वो उसे देगा ब्रह्मास्त्र, जिसमें वो उसे कुछ पैसे दे करके बोलता है कि बेटा चले जाओ बैंकॉक। आ, आ ये तो अपने आप बोलते हैं, लेकिन उसने बोला कि तुम शिकागो चले जाओ। जैसे अपने यहाँ का बैंकॉक गोवा है, वैसे उनका शिकागो है। हालांकि जोनाथन को तो तुम जानते ही हो, उसकी इतनी फटती है कि रात में सुसु करने के लिए तो उठता नहीं है। अब भाई सब अकेले और वो भी एक अलग सिटी में चला जाए, और रीजन क्या है कि बस उसे लेनी है, तो वो स्किप से इस चीज के लिए मना करता है, पर बार बार स्किप के कहने पर उसे जाना ही पड़ता है। जिसके अगले सीन में हम देख पाते हैं कि वो शिकागो पहुंच गया है और एक क्लब में भी जाता है, जहां पर लड़कियां बस देने ही आती हैं।
हालाँकि यहाँ पर कई सारी लड़कियाँ देने को रेडी तो थी, पर कोई भी जोनाथन को नहीं देने वाली थी, क्योंकि जोनाथन का कॉन्फिडेंस लेवल ही ऐसा था कि लड़की उसे देखते ही आँखें फेर लेती थी। लेकिन इतने में ही उसकी नज़र पड़ती है एक लड़की पर जो कि उसे कॉन्टिन्यूअस देखे जा रही थी। अब भाई साहब कहीं ना कहीं उससे भी ये रियलाइज़ हो जाता है कि उसकी बिल्ली जोनाथन के केले को ही पूछ रही है, जिस पर वो लड़की के पास भी जाता है, पर बताया ना लैक ऑफ़ कॉन्फिडेंस जिस वजह से भैया जी के फड़वे लग जाते हैं। आ, आ वो वाले फड़वे नहीं यहाँ पर वो अपनी ही बेइज्जती करवा लेते हैं जिसके बाद वो वापस बारटेंडर के पास आके बैठ जाते हैं और इतनी में ही उनकी मुलाकात होती है एक लड़की से। आ, आ आंटी से लड़की नहीं है आंटी है। वो अपना नाम एलन बताती है और यहाँ पर उनकी थोड़ी बहुत बातें होना स्टार्ट हो जाती हैं जिस पर जोनाथन उससे बताता है कि वो एक पीएचडी होल्डर है। मतलब दोस्तों वो ये नहीं बताता कि वो एक स्कूल में है ताकि आंटी को ये ना लगे कि वो बउआ है। तो आंटी भी यहाँ पर उससे काफ़ी ज़्यादा इंप्रेस हो जाती है और उसे ले जाती है एक कुपचे में, जहाँ पर वो लोग दबा के चुम्मा चाटी करते हैं, जिसके बाद आंटी उसे ले जाती है एक लिफ्ट में। लेकिन वो बोलता है कि बाबू, ऐसे खुले में मत करो, अगर किसी ने एमएमएस बना लिया ना तो कल www.gapagap.com पे हम लोग नज़र आएँगे। इससे अच्छा है कि एक ओयो कर लेते हैं, वहाँ दबा के ठोकेंगे और पैसा भी वसूल हो जाएगा, जिस पर आंटी भी एग्री कर जाती है और ये लोग वहीं पर पास में एक सस्ता ओयो लेते हैं, जहाँ पर जोनाथन पहली बार अपनी एफडी आंटी के ऊपर मेहनत कर करके कर करके कर करके तुड़वा लेता है, जहाँ पर फाइनली जोनाथन बहुत ज़्यादा खुश होता है और जाते जाते एलन उसे अपना नंबर भी दे देती है कि बाबू जब कभी भी आना, एक बार खुदाई ज़रूर कर देना। यहाँ पर दूसरी तरफ़ हम देख पाते हैं स्किप लोग जोनाथन की ही बात कर रहे थे कि भाई साहब मुझे तो लगता ही नहीं कि वो बंदा किसी की ले भी पाएगा। इतने में ही हम देखते हैं जोनाथन वहाँ पर आता है और प्रूफ के तौर पर वो एलन की ही अंडरगारमेंट अपने साथ लाया था। भाई साहब उस अंडरगारमेंट को देख करके सब लोग बिल्कुल पगला से जाते हैं और पूरे स्कूल में जोनाथन का नाम हो जाता है कि उसने अपने से बड़ी लड़की की बजा दी। खैर, अब जब जोनाथन ने एक सेट ही कर ली है तो वो हर हफ़्ते और हर वीकेंड छुट्टी लेकर के जाता है लेने के लिए। ऐसे इनका लेन देन का कार्यक्रम चलता रहता है और ये लोग भी इस चीज़ को काफ़ी ज़्यादा एंजॉय कर रहे थे। इसी चलते एक दिन जब जोनाथन एलन के साथ घूमने गया हुआ था तो यहाँ पर वो उसके लिए एक रैप सुनाता है, जो कि कुछ यूँ है। बात मेरा सुनो तुम ध्यान लगा के बोल रहे हैं, सौ ग्राम चढ़ा के लगता है कल रात मैंने सुझा दी है ज़्यादा तो सो जाओ ना झंडू बाम लगा के, ए, अपने आम दिखा के सोना, मेरी सोना, हम सपना में जिसको ठोके तुम वही लड़की हो, जितना भी ठोके हर बार नहीं लगती हो, सुन मेरी रानी हमरा मूड हो गया, यहीं पर खोल के दे दो, क्योंकि मुन्नू भी अब रूड हो गया, अब तो दिन भर है रहता भूखा हाँ भूखा, क्योंकि तुम्हारी मुन्नी ही अब इसका फ़ूड हो गया, मेरी रानी, मेरी दुलारी, तुम चॉकलेट लो या स्ट्रॉबेरी, तुम जो भी लो बहुत सही लगेगा, एक्स्ट्रा डॉटेड लेना ज़्यादा पैसा नहीं लगेगा।
और सही लगेगा हाँ हाँ और सही लगेगा, महफिल जमा देंगे हम समा में, जब मेरे बंटी को भेजेंगे तुमरी गुफा में आ आ गुफा में हाँ हाँ गुफा में, ए गुफा में हाँ हाँ गुफा में। तो ये रैप सुनने के बाद उनका एक बार फिर से मूड बन जाता है और वो फिर से ओयो में जाके दबा के पेलम पाली करते हैं और फिर पेलम पाली करने के बाद जब वो थक जाते हैं तो शॉपिंग करने के लिए बाहर जाते हैं। और यहाँ पर जब वो शॉपिंग कर रहे थे, इसी बीच जोनाथन अपना कोट बाहर रखकर अंदर ट्रायल रूम में चला जाता है। ये सबसे बड़ी गलती कर दी उसने, क्योंकि बाहर एलन जब उसका कोट चेक कर रही थी तो उसे उसकी स्कूल की आइडेंटिटी मिलती है, जिसे देख करके उसे समझ में आया कि जिसका केला वो अभी तक बम्बू समझ के ले रही थी, वो तो एक्चुअल में मूंगफली है। ये देख करके उसका दिल टूट जाता है और वो बिना कुछ कहे ही वहाँ से नाइन टू इलेवन हो जाती है। जोनाथन जब कुछ देर बाद बाहर निकला तो भाई साहब उसे एलन कहीं भी नहीं दिखती तो उसकी फट जाती है और वो आसपास हर जगह एलन को चेक करने लगता है, पर अनफॉर्चुनेटली एलन कहीं पर नहीं थी। अब जा करके जोनाथन को समझ में आ गया है कि आखिरकार एलन उसे छोड़कर क्यों गई है। तो जोनाथन इस चीज़ को लेकर काफ़ी ज़्यादा टेंशन में रहने लगा है। स्किप बेचारा जो कि उसका बेस्ट फ्रेंड है, उसे संभालने की काफ़ी ज़्यादा कोशिश करता है, उसे समझाता है कि क्या करना, अरे यार अपनी ही सिटी में जुगाड़ लगा देंगे, लाइनें लगा देंगे। लेकिन यहाँ पर जोनाथन उसे क्लियर करता है कि ना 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 ना, इसलिए वो उसका मूड थोड़ा सा फ्रेश करने के लिए उसे अपने घर ले जाता है। और यहाँ पर पहुँचते ही जोनाथन की मुलाकात होती है स्किप के डैड से। और कुछ देर के बाद स्किप की मॉम भी वहाँ पर आ जाती है और जैसे ही जोनाथन स्किप की मॉम को देखता है तो भाई साहब उसकी फटके हाथ में आ गई, क्योंकि ये कोई और नहीं बल्कि एलन ही थी। एलन की भी फटके चौसठ हो जाती है, पर ये दोनों ही ऐसा रिएक्ट करते हैं कि जैसे ये दोनों पहली बार मिले हों। जिसके बाद रात में सब लोग डिनर करते हैं बिल्कुल नॉर्मली, पर जैसे ही सब सोने जाते हैं तो एलन सबके सो जाने के बाद जोनाथन से मिलने आती है और यहाँ आकर के आंटी उससे माफ़ी मांगती है जो भी कांड उन्होंने आज तक किए हैं और इन सभी चीजों को यहीं पर खत्म करने के लिए बोलती हैं। हालाँकि उनकी बात तो स्टार्ट होती है खत्म करने से, पर कुछ देर तक बातें करने के बाद उनसे भी रहा नहीं जाता और आंटी एक बार फिर से करने लग जाती हैं। पर इतने में ही वहाँ पर स्किप आ गया, जिसे देख करके आंटी की फटी और वो ऐसा भागती हैं, ऐसा भागती हैं जैसा तुम भागते हो जब तुम्हारे पिताजी तुम्हें सिगरेट पीता हुआ देख लें। यहाँ पर जोनाथन भी किसी तरह से सिचुएशन संभाल लेता है और स्किप को कुछ भी पता नहीं चल पाता। यहाँ पर हम देख पाते हैं कि स्किप इसलिए आया था क्योंकि उसके पास एक बड़ा वाला ठर्रा था और वो कहता है कि चलो इस ठर्रे को खत्म करते हैं। जोनाथन ठर्रा देख करके उसकी तो बिल्कुल झाड़ियां ही जल जाती हैं, पर वो क्या करे, कुछ कर नहीं सकता, तो वो भी हाँ बोलकर उसके साथ निकल जाता है। खैर काफी ज्यादा एंजॉय करने के बाद जब वो लोग अगले दिन वापस आते हैं हॉस्टल में, तो यहाँ पर एक बंदा प्रिंसिपल के रूम में एक अजीब से बंदे को, जिसे देखकर ही समझ में आ रहा है कि भाई साहब ये खड़ूस है। अब खड़ूस का मतलब इन्वेस्टिगेटर, उनके अकॉर्डिंग, मेरे अकॉर्डिंग नहीं, तो उनके अकॉर्डिंग खड़ूस का मतलब इन्वेस्टिगेटर। तो उन्हें ये लगा कि शायद कोई इन्वेस्टिगेशन करने के लिए ऑफिसर आया है जो कि ये चेक करेगा कि हॉस्टल में कौन-कौन से बंदे मनाली का माल फूकते हैं। तो ऐसे में भाई साहब सभी लौंडों की खटिया खड़ी हो जाती है और वो अपना छुपाया हुआ सारा स्टॉक, जी हाँ मनाली का माल, वो सारा का सारा माल भाई साहब पानी में बहा देते हैं।
खैर, ये सब कांड जब एक तरफ़ चल रहे होते हैं, यहीं पर दूसरी तरफ़ जोनाथन को एलन का कॉल आता है, क्योंकि उस रात उसकी मंजन प्रक्रिया भी आधी रह गई थी। इसके बाद तो भी निचोड़न कार्यक्रम भी होना था, उंगल प्रक्रिया भी होनी थी, गुसड़न कार्यक्रम भी चलना था, पेलम पाली भी होनी थी। इस वजह से वो कांड जो कि उस दिन नहीं संपन्न हो पाए, उन कांडों को आज संपन्न करने के लिए एलन ने उसे कॉल किया है। अब भाई साहब, एलन खुद से घोड़ी बन रही है तो यहाँ पर बहन का घोड़ा मतलब अपना जोनाथन कैसे ही उसे मना कर देगा। तो वो भी उसे हाँ बोल करके उसे ओयो में बुला लेता है। पर गलती कर देता है वो ये कि जाते जाते स्किप को बता जाता है कि भाई साहब मेरा मूड बहुत ज़्यादा गर्म है क्योंकि मेरी बाबू ने मुझे छोड़ दिया तो मैं जा रहा हूँ ओयो में थोड़ा सा रिलैक्स करने के लिए। अब यहाँ पर स्किप भी उसे कुछ भी नहीं कहता और उसे जाने देता है। और यहाँ पर हम देख पाते हैं कि ओयो में जोनाथन और एलन मिलते हैं और मिलते ही उनके पलंग हिलते हैं। खैर, यहाँ पर ये लोग जब पलंग हिला रहे होते हैं तो दूसरी तरफ़ हम देख पाते हैं स्किप को, जो कि कुछ लड़कियों को लेकर के आया है ताकि वो जॉन का थोड़ा सा मूड ठीक कर सके। और वो ओयो में पहुँचते ही जोनाथन का डोर नॉक करता है। अब जोनाथन को लगा कि शायद हाउस कीपर होगा तो वो बिना कुछ सोचे ही डोर खोल देता है। डोर के खोलते ही खुशी के साथ स्किप गाना गाता है कि लवंडिया लंदन से लाएँगे, रात भर पलंग हिलाएँगे। भाई साहब इतनी खुशी देख रहे हो उसकी, पर जैसे ही उसकी नज़र पड़ती है सामने कि यहाँ पर एलन लेटी हुई है, भाई साहब उसकी गोटियाँ निकल के मुँह में आ जाती हैं। अब ऑब्वियस सी बात है भाई साहब कि ये देख करके उसकी झाड़ियाँ तो जलेंगी ही जलेंगी तो वो गुस्से में वहाँ से निकल कर भाग जाता है। हालाँकि आसपास के लोगों को कुछ भी पता नहीं चल पाता, क्योंकि किसी ने आज तक स्किप की मॉम को देखा ही नहीं था तो वो लोग कुछ भी समझ नहीं पाते। पर भाई साहब जोनाथन को तो सब पता ही है ना तो वो उसे मनाने के लिए नीचे जाता है, परंतु अब तक तो स्किप जा चुका था। खैर, इसके बाद अगले दिन जोनाथन स्किप से स्कूल में मिलता है और यहाँ पर अपनी गलतियों के लिए माफ़ी माँगता है। पर स्किप उससे कहता है कि मैं तो तुमसे गुस्सा ही नहीं हूँ तो माफ़ी किस बात की? और यहाँ पर स्कूल में उन्हें पता चला कि भाई साहब जिससे वो लोग एक ऑफिसर समझ करके अपना सारा माल नाली में बहा दिया था, वो कोई ऑफिसर नहीं, बल्कि एक एग्जामिनर है और यहाँ पर बस बच्चों के एग्ज़ाम्स के बारे में ही पता करने आया है। ये सुनने के बाद उन सभी लौंडों को रियलाइज़ हुआ कि उन्होंने अपना कितनी गहराई से कटवा लिया है। खैर, ये छोड़ो, ये इतनी खास कोई बड़ी बात नहीं है। दूसरी तरफ़ हम देखते हैं जोनाथन और स्किप को, जो कि एक बार फिर से जोनाथन स्किप के पास जाकर के बार बार माफ़ी मांग रहा है तो स्किप उसके मुँह में दे देता है। आ, पंच पंच मुँह में दे देता है यार। तो वो उसके मुँह में एक पंच दे देता है, जिसके बाद उनकी काफ़ी ज़्यादा तगड़ी फाइट होती है और काफ़ी देर तक लड़ने के बाद जब वो लास्ट में थक जाते हैं तो एक दूसरे को ही माफ़ कर देते हैं और उनकी इसी माफ़ी के साथ ये मूवी यहीं पर एंड हो गई। गुरु, तुम्हें मूवी कैसी लगी है मैं नीचे कमेंट करके ज़रूर बताना। वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रूर कर दीजिए और हाँ अगर नहीं चाहते हैं ऐसी ही और भी ज़्यादा तगड़ी तगड़ी वीडियोस को मिस करना तो मेरे भाई चाहो तो चैनल सब्सक्राइब कर लो, वरना फिर कभी मिलेंगे तुक्के से इधर उधर भटकते हुए। हाँ मूवी डाउनलोड कैसे करनी है तो मेरे भाई टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो, वहाँ पर आपको सारी मूवीज़ के लिंक मिल जाते हैं। मेरे सेकंड चैनल के साथ साथ मेरी फ्रेंड के चैनल को भी प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि वो भी आपके लिए ऐसे ही तगड़ी तगड़ी वीडियोस पोस्ट करती है। मुझसे बात वगैरह करना चाहते हो या मुझे देखना चाहते हो तो इंस्टा पर फॉलो कर लेना। इंस्टा तुम्हें स्क्रीन पर दिख रहा है और लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you bye bye दुआओं में याद रखना।